नमस्कार दोस्तों आपका बहुत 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 स्वाकत है आज की स्वरिश वीडियो में आज की तरह बात करने वाले की सतरह सब डिजिटल ओशन के सर्वर को रेग्यूलरी अपडेट कर सकते हों तो देखे बहुत सारे यूजर मुझे बार-बार कमेंट्स के अंदर पोस्त की सतरह से मैं मेरे सर्वर को अपडेट करता हूं और आपको की सतरह से अपडेट करना चाहिए तो यह सब के बार मैं जानने के लिए वडियो देखते रहे हैं तो देखे सबसे पहले तो आपके सामने जो वेबसेट ओपन है वीवूम.com वो डिजिटल ओशन के अंदर मैंने होस्ट करके रखा है तो बहुती सारे युजर मुझे कमेंट्स करके पूश्ट है कि क्या हमारे सर्वर को हमें अपडेट करना चाहिए या नहीं अगर हम अपडेट करना चाहिए तो देखे सबसे पहले तो आपको अगर आपके सर्वर को जो अपडेट करना है तो इस केस मे आपको वीडियो के डिस्क्रिशन में कुछ कमाड दोंगा इसका यूज़ करके आसानी से आप अपने सर्वर को रेग्यूलरी अप्डेट कर सकते हो अगर आपके पांस ज्यादा टाम नहीं है आप जो दुसरे काम के अंदर बीजी रहता हो तो आप यहां पर विकली भी आप सर्वर को अपडेट कर सकते हो इसमें आपको किस भी प्रका प्रोब्लम नहीं होगा तो शिंपल आपको करना क्या है आपके कंप्टिटर के अंदर आपको पूटी इस्टॉल करके इसका यूज़ करना है अगर आपने अपका डिजीटल ओशन का सर्वर कंफिगर किया होगा तो आपको यहाँ पर porti के बारे में पाता होगा तो यहाँ पर मैंने porti open के लिए है अब देखी यहाँ पर मैंने server की information को save करके रखा है तो जो मैं यहाँ पर view website इसका server update करना चाहता हूँ तो simple यहाँ पर मैं इसे open करूगा इसके बाद यहाँ पर simple आपको जो आपको username में वो यहाँ पर लिखना है तो server का username में root और इसके बाद आपको आपका password लिखना है तो देखी यहाँ पर server के अंदर में successfully login हो चुका हूँ तो जैसे आप login करोगे तो यहाँ पर देखे आपको देखे देगा कि जो 43 package यहाँ पर update के लिए available है और इसके बाद यहाँ पर जो security update है वो जरूर क्योंकि मैंने यहाँ पर recently इसे update किया था तो अगर यहाँ आपने काफी time से जो आपका server update नहीं किया तो यहाँ पर आपको बहुती सारे update एक साथ दिखा देगे तो इसको आपको यहाँ पर regularly या तो weekly update करना बहुती जरूर है क्योंकि जो आपका server यहाँ पर secure रहेगा तो इसे कीस तरह से update करना है वो आपको बताता हूँ आपके server के अंदर login करने के बाद वीडियो के description में आपको कुछ command मिले के इसका आपको यूज़ करना है यहाँ पर मैंने notepad के अंदर save करके रखें तो यहाँ पर window को minimize करते हैं तो यहाँ पर जो notepad के अंदर मैंने इसे save करके रखें तो यह सभी command का आपको यूज़ करना है आपको जो only 2-3 command का ही यूज़ करना है सबसे पहला command है इसकी मद्दे से यहाँ पर आपको जो आपकी सर्वर की security वगिरे की update की चेक करनी है तो पहला command कोपी किजिए इसका बद आपको paste करना है और enterprise करना है तो यहाँ पर जो हमारे सर्वर के अंदर security update 0 है तो इसका मतलए को यहाँ पर time नहीं लगेगा और देखिए यहाँ पर done हो चुका है इसके बाद जो दूसरा command है इसके मद्दे से अब देखिए जो आपका command server है वो update होगा तो इसमें time लगेगा यहाँ पर आपको देखिए जो 43 package है वो अब update होगे तो आपको यह command यूज करना है एंटर प्रेस करना है तो यहाँ पर पूछेगा इसके बाद आपको यहाँ पर yes प्रेस करना है तो यहाँ पर बहुत ही सारा time लगेगा यह डिपन करता है कि आपने recently आपका server कब update किया था तो यहाँ पर देखिए 43 package है तो इसको यहाँ पर update होगे थोड़ा time लगेगा तो यहाँ पर आपको wait करना है जैसे यहाँ पर complete होगा इसके बाद आपको यहाँ पर तीसरा command है इसका use करना है अब देखिए जो आपका website digital option कंदर है तो यह सब करना बहुत ही important है और बहुत ही सर्वर है लेक्स के अंदर होगा तो यहाँ पर इसको secure रखना बहुत ही important है तो देखिए यहाँ पर सर्वर अब्ड हो चोगा इसके बाद जो आपका last command होगा इसके मतलब से जर्ष्ट आपको जो आपके सर्वर को एक बार restart करना है तो फिर से आपका server है वह running mode बाश या नहीं तो जो हमारा server है वह अभी running mode में है और हमारा server यहाँ पर successful update हो चुका है तो इस तरह से प्रोपर वेसे जो आपका digital ocean का server है या तो किसी भी VPS hosting का server इस तरह से आप update कर सकतो आपको इसे रेगिलरी या तो weekly update करता है I hope कि आस तो आपको पासंद आया होगा अगर पास हुआ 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 है